मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन कैरेक्टर फिरात को, जो कुछ समय से कोमा में था, उसे जगता हुआ देखते हैं। उसकी मदर उसे उठाती है और इसके बाद वो कुछ भी बात नहीं कर रहा था। वो कहता है कि बाकी लोगों का क्या हुआ? एक हादसे की वजह से इस सिचुएशन में वो था और बाकी लोगों के बारे में वो जानना चाहता था। अब इसके बाद एक साल पहले से हमारी स्टोरी स्टार्ट होती है। फिरात का एक न्यूज़पेपर का बिज़नेस था। लोगों की आर्बिट्रेरी देखकर वहाँ से वो पैसे कमा लेता था। आजकल सिटी में ज़्यादा लोगों की डेथ हो नहीं रही थी और इसी वजह से उसे कुछ भी एड्स भी मिल नहीं रहे थे। वो अपनी टीम को ज़्यादा काम करने के लिए कह रहा था, पर फिर भी कुछ भी हो नहीं रहा था। वो फाइनली आज अपने बिज़नेस को शट डाउन करने का डिसाइड कर लेता है। उसने अपने स्टाफ को पे भी नहीं किया था। कहता है कि बिज़नेस ही नहीं चल रहा, मैं आप सबको पे कैसे कर सकता हूँ? उसने बहुत सारे लोगों से लोन भी लिया था। ये सारे पैसे अब उसे वापस करने पड़ेंगे। उसकी फ्रेंड मेल्डा उसके ऑफ़िस से सारा सामान लेकर जा रही थी। वो उसे कहती कि मैं और मेरा हस्बैंड एक फेस्टिवल के लिए जा रहे हैं, तुम्हें मेरे साथ आ सकते हो, तुम्हारा मूड जरा ठीक हो जाएगा। फिरात कहता है कि फेस्टिवल में मैं क्या सेलिब्रेट कर सकता हूँ। वो बहुत ही ज़्यादा सैड था। मेल्डा उसे कहती है कि मेरे हस्बैंड सेराज ने बिटकॉइन में बहुत सारे पैसे कमा लिए हैं, तुम ट्रिप पर आकर उससे कुछ पैसे मांग सकते हो, एटलीस्ट जिन लोगों से तुमने पैसे लिए थे उन्हें तो वापस कर सकोगे। फिरात भी इस ट्रिप पर आने के लिए मान जाता है। सरद अब एक एजेंट बन चुका था और पूरी ट्रिप पर वो फ़ोन पर ही बात कर रहा था। फिरात को उससे बात करने की अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही थी तो फिरात सरद को कॉल ही करता है और कहता है कि अगर तुम्हारा कॉल पर बात करना खत्म हो गया होगा तो हमसे भी बात कर लो। इस पर वो बहुत हँसते हैं। इसके बाद रात में वो फेस्टिवल की जगह पर पहुँचे। ये कोई फेस्टिवल नहीं तो योगा रिट्रीट थी। सुबह चार बजे उठकर वहाँ पर उन्हें योगा करना था। फिरात का जाने का मन नहीं था, पर मेल्डा कहती है तुम्हें इस चीज को चांस देना चाहिए, फ़र्स्ट डे तो तुम आ ही सकते हो। फिरात मेल्डा से कहता है कि सरहद से मैं बात करता हूँ, उससे पैसे ले लूंगा और कल मैं यहाँ से चला जाऊंगा। मेल्डा उसे कहती है तुम्हें इस मोमेंट में जीना चाहिए, शायद यहाँ का एनवायरनमेंट तुम्हें अच्छा लगे। योगा सेशन पर इंस्ट्रक्टर उन्हें बहुत सारी फिलोसॉफिकल बातें बताती है। इसके बाद फिर वहाँ एक लड़की गाना गाने लग गई, उसका नाम था लीडिया। वो बहुत ही ब्यूटीफुल सा गाना गाती है और फिरात को उसे देखकर बहुत अच्छा लगता है। फिलोसॉफी खत्म होने के बाद ये सब लोग उसका मजाक उड़ा रहे थे। फिरात जरा आगे चलता है और देखता है कि लीडिया फोन पर किसी से झगड़ रही है। वो अपने पेरेंट्स से बात कर रही थी और गुस्से में उसने फोन फेंक दिया। सैंड में फोन गुम हो जाता है तो फिरात उसे ढूँढने लग गया। लीडिया भी इसे ढूँढने लग जाती है। फिरात उसे अपना मोबाइल देता है और कॉल करने के लिए कहता है। लीडिया को फिर ये मोबाइल मिल जाता है। फिरात ने लीडिया से पूछा कि क्या तुम भी यहाँ पर योगा करने के लिए आई हो? लीडिया कहती कि अलग अलग इवेंट्स पर मैं सिंग करती हूँ। उसने इवेंट ज्वाइन किया ताकि वो योगा भी सीख सके। वो फिरात से पूछती कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। फिरात कहता है कि मुझे इन सब चीज़ों में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है। वो भी बचपन में ड्रम बजाता था, पर बाद में उसने सब कुछ छोड़ दिया। वो कहता है कि यहाँ पर मेरे फ्रेंड से लोन लेने के लिए मैं आया हूँ। लीडिया इस बात पर हंस देती है। तभी वहाँ पर लीडिया का फ्रेंड यूसुफ आ जाता है। वो फिर उसके साथ वहाँ से चली गई। फिरात फिर जाकर सरहद से बात करता है। उससे पूछता है कि बिटकॉइन के बारे में मैं बहुत कुछ सुन रहा हूँ, क्या तुम इसके बारे में मुझे बता सकते हो? सरहद फिर उसे सब कुछ डिटेल में बताने लग गया और पूरी रात इसके बारे में वो बात करता रहता है। फिरात उससे कुछ भी पूछ नहीं पाता। इसके बाद मॉर्निंग में वो सब मिलकर योगा करते हैं। फिरात और लीडिया एक दूसरे की तरफ ही देख रहे थे। फिरात को लीडिया बहुत अच्छी लगी थी।
रात में फिलोसॉफी में बताया जाता है कि हम सब पर अब प्यार की तबाही बरसेगी। इसमें जो हिम्मत दिखाएँगे, वो ब्लेस्ड हो जाएँगे और जो हिम्मत नहीं कर सकेंगे, वो बर्बाद हो जाएँगे। इन सब बातों पर फिरात मज़ाक उड़ाता है। इसके बाद लीडिया वहाँ पर गाना गाती है और उसके गाने में वो गुम हो गया था। उनका फेस्टिवल फिर खत्म हो जाता है और अगले दिन वो वापस आ रहे थे। फिरात सरहद से बात नहीं कर पा रहा था तो फिर से उसे कॉल लगाता है। उसे कहता है, क्या तुम मुझे कुछ पैसे लोन दे सकते हो? सरहद बहुत ही कम पैसे उसे लोन दे रहा था, पर मेल्डा के कहने पर उसे वो पैसे दे देता है। फिरात अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहा था, तभी एक आदमी उससे मिलने के लिए आया। उसका फ्रेंड ही था और उसे कहता है कि कल मेरे ऑफ़िस में मुझसे मिलने के लिए आना। अगले दिन उसका फ्रेंड उसे कहता है कि तुम्हें मेरे लिए जॉब करना चाहिए। उसकी कंपनी में एज अ सेल्स पर्सन काम कर सकता था। फिरात को इस जॉब के बारे में कुछ भी पता नहीं था और इंटरेस्ट भी नहीं था, इसलिए वो मना कर रहा था। फ्रेंड उसे कहता है कि अब तुम जिस पोजीशन में हो, इसमें तुम मना नहीं कर सकते, तुम्हें पैसों की बहुत ज़रूरत है, तुम्हें ऑफ़र एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। एक क्लाइंट के लिए एक न्यू सिटी में वो जा रहे थे, एक बहुत इंपॉर्टेंट सेमिनार था और इसमें वो फिरात को फिर भेज देता है। फिरात ने भी जॉब एक्सेप्ट कर लिया था। सेमिनार खत्म होने के बाद वही उसी होटल में वो लीडिया की सिंगिंग सुनता है और उसके पास वो आ गया। उसे देखकर उसे बहुत अच्छा लगता है। लीडिया भी आकर उसे मिलती है और उसका नाम अब भी वो जानती थी। यूसुफ फिर फिरात से पूछता है कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे हो? फिरात उसे अपनी कंपनी के बारे में बताता है। लीडिया ने उसे पूछा कि क्या तुम्हें अपना काम अच्छा लग रहा है? फिरात कहता है कि इस चीज में मैं एफर्ट्स डाल रहा हूँ। लीडिया उसे लास्ट इवेंट से रिमेम्बर कराती है कि जिस चीज में आपको एफर्ट डालना पड़े वो करने लायक नहीं होती। जो भी चीज आप एक्चुअल में करना चाहते हो वो एफर्टलेसली हो जाती है। ये बात फिरात समझ नहीं पाया था। लीडिया उसे पूछती है कि तुम्हारा लास्ट बिज़नेस क्या था? फिरात उसे कहता है कि मैं आरबी देता था। इस बात पर लीडिया बहुत हंसती है। आज रात लीडिया का और एक सिंगिंग इवेंट था। इसमें वो फिरात को इनवाइट करती है। फिरात कहता है कि रात में मुझे सेमिनार पे जाना पड़ेगा, इस वजह से वो आ नहीं पाएगा। लीडिया फिर भी उसे आने के लिए कहकर वहाँ से चली गई। फिरात रात में मेल्डा को कॉल करता है। उसे कहता है कि लीडिया मुझे फिर से मिली थी। वो लीडिया के इवेंट पर जाने के लिए बहुत ही एक्साइटेड था, पर उसे काम भी था। मेल्डा उसे कहती है कि तुम्हें अपने हार्ट को फॉलो करना चाहिए, जो अच्छा लगे वही करना चाहिए। फिरात फिर लीडिया के पास आ जाता है। लीडिया को भी उसे यहाँ देखकर बहुत अच्छा लगा। वो तीनों मिलकर फिर हैंग आउट करते हैं। उन्हें बताता है कि किस तरीके से उस पर कर्जा हो गया था और उसे अपना जॉब पसंद नहीं है। कल रात के बाद उसका अब जॉब भी चला गया है। लीडिया उसे कहती कि तुम हमारे साथ आ सकते हो। इवेंट करते हुए अलग जगह पर अब वो जा रहे थे। फिरात पहले तो इसके लिए मना करता है, पर लीडिया कहती है कि वैसे भी तुम्हारे पास कोई भी प्लान नहीं है, तुम्हें हमारे साथ आना चाहिए। फिरात फिर अपने फ्रेंड को कॉल कर देता है और उसे अपने जॉब छोड़ने के बारे में बता देता है। वो फिर लीडिया और यूसुफ के साथ ट्रैवल करने लग गया। उनके साथ वो ड्रम्स बजाता है। वो मिलकर बहुत सारे इवेंट्स करते हैं, एक साथ बहुत मजे करते हैं। एक रात एक इवेंट पर लीडिया के साथ एक आदमी बदतमीजी करने लग गया। फिरात गुस्से में उसे पंच कर देता है और जल्दी से वो वहाँ से भाग गए। इस इंसिडेंट का मजाक उड़ाकर वो तीनों बहुत एंजॉय करते हैं। रात में फिर वो लीडिया के घर पर आ गए। सुबह उनके घर पर कोई आता है और फिरात ने डोर खोला। ये ओल्ड मैन कहते हैं कि मुझे बानू से मिलना है। फिरात ने कहा कि यहाँ पर कोई भी बानू नहीं है। तभी वहाँ पर लीडिया आ जाती है। एक्चुअल में लीडिया के फादर थे और लीडिया का एक्चुअल नेम बानू था। फादर पूछते हैं कि तुमने अपना नाम क्यों बदल लिया? लीडिया कहती कि मैं पहले जो थी अब वो नहीं रही हूँ। यहाँ पर उसके फादर उसे वापस ले जाने के लिए आए थे।
वो बहुत बड़े बिजनेसमैन थे। वो नहीं चाहते थे कि लीडिया अपनी लाइफ इस तरीके से इंडिपेंडेंट जिए अलग अलग जगह पर घूमे। उसके लिए अच्छी स्टेबिलिटी और करियर चाहते थे। वो कहते हैं कि प्लीज़ ये सब छोड़कर मेरे साथ आ जाओ, अपना एजुकेशन कंप्लीट करो और हमारे साथ तुम रह सकती हो। लीडिया कहती कि घर छोड़ने के बाद से मैं बहुत ही हैप्पी हूँ, उसे फिर से वापस नहीं आना था। फादर उसे कहते हैं कि हम तुम्हें इस तरीके से एक्सेप्ट नहीं कर सकते, तुमने मेरा बहुत दिल दुखाया है। उन्होंने कहा कि अब से तुम मेरी डॉटर नहीं हो और गुस्से में वहाँ से चले गए। इन सब बातों की वजह से लीडिया को बहुत तकलीफ़ होती है। इसके बाद वो फिर से अपने इवेंट्स को कंटिन्यू करते हैं। ट्रैवल करते हुए वो लोग टर्टल्स को देखते हैं। ये एक अलग टाइप के टर्टल्स थे। लीडिया फिर उनसे कहती है कि एक इंग्लिश लड़की ने डिस्कवर किया था। वो अपना घर छोड़कर एक्सप्लोर करने के लिए निकल पड़ी थी। वो यहीं पर सेटल हुई और एनिमल्स को उसने सेव किया। अगर वो घर पर ही रहती तो कुछ भी डिस्कवर नहीं कर पाती, अपनी लाइफ सही से जी नहीं पाती। एक रात फिराद यूसुफ से पूछता है कि तुम और लीडिया मिले कैसे थे? यूसुफ कहता है कि यूसुफ कहता है कि मेरी गर्लफ्रेंड ने मुझे उससे मिलाया था। फिराद कहता है कि क्या तुम्हारा अपनी गर्लफ्रेंड के साथ ब्रेकअप हो गया? यूसुफ कहता है कि उसकी डेथ हो गई थी, वो बीमार पड़ गई थी और बहुत ही जल्दी हमें छोड़कर वो चली गई। उसे और उसके कुछ फ्रेंड्स का बैंड था। यूसुफ बहुत ही ज़्यादा गम में था और इसी वजह से उसे छोड़कर एक एक लोग चले गए। फाइनली लीडिया उसके साथ रही थी। यूसुफ को अपनी गर्लफ्रेंड की अभी भी याद आती है। उसे लगता है कि वो अभी भी उसके साथ ही है। वो जो भी गाना लिखता है वो सिर्फ़ अपनी गर्लफ्रेंड के लिए लिखता है। फिराद उसकी बात समझ सकता था। यूसुफ ने फिराद से पूछा कि तुम्हें लीडिया के बारे में क्या लगता है? यूसुफ को बता था कि फिराद को लीडिया अच्छी लगती है। फिराद ने कहा कि मेरी फीलिंग्स उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लीडिया मेरे बारे में क्या सोचती है ये बात ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तभी वहाँ पर लीडिया आके और इस सब्जेक्ट चेंज कर देते हैं। लीडिया यूसुफ से कहती है कि तुमने अपनी गर्लफ्रेंड के लिए जो बहुत ही ब्यूटीफुल सा सॉन्ग लिखा था वो मैं गा कर सुनाऊँ। ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा सॉन्ग, ये सॉन्ग बहुत ही अच्छा था। इसके बाद रात में फिराद और लीडिया दोनों वॉक करते हैं। फिराद जरा वरीड लग रहा था। लीडिया पूछती कि हुआ क्या? वो कहता है कि जिन लोगों का लोन बाकी था वो लोग मेरे घर पर आकर सारा सामान लेकर चले गए, अब उसके पास कुछ भी बाकी नहीं था। लीडिया पूछती कि क्या तुम अपसेट हो? फिराद कहता है कि घर में मैंने बहुत सारे एफर्ट्स डाले थे। लीडिया कहती है कि फिर से तुम एफर्ट्स के बारे में बात करने लग गए। फिराद उससे पूछता है कि क्या तुमने कभी किसी से प्यार किया है? लीडिया कहती है कि मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे प्यार हुआ है? फिराद कहता है कि मेरे तो स्टमक में बटरफ्लाइज आते हैं, हमेशा पूरी बॉडी में एक पेन महसूस होता है, ये एक बहुत ही अलग ही फीलिंग होती है। लीडिया कहती है कि अगर एक ही पर्सन को प्यार हो तो उसे प्यार नहीं कह सकते, फिर वही एक पर्सन उस रिलेशनशिप में एफर्ट्स डालेगा। प्यार को इस मोमेंट में जीना चाहिए, ये वाइल्ड और स्पॉन्टेनियस होना चाहिए। वो दोनों फिर एक शूटिंग स्टार को देखते हैं और दोनों ने एक विश की। इसके बाद अगले दिन जब वो ट्रैवल कर रहे थे तो उन्हें एक साइन दिखता है। मूवी की स्टार्टिंग में जो इवेंट हुआ था उसी इवेंट का साइन था। वो फिर डिसाइड करते हैं कि उन्हें इस इवेंट को फिर से अटेंड करना चाहिए। इस बार वो वहाँ पर गए तो बहुत ही ज़्यादा शांति थी। वहाँ पर वो इंक्वायरी करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि इस बार वहाँ पर कोई भी कुछ भी बात नहीं करने वाला। जितने भी दिन यहाँ पर इवेंट चलेगा उतने दिन ये सब लोग शांत रहेंगे, कुछ भी बात नहीं करेंगे। इसे ज्वाइन करने का फिर वो डिसाइड कर लेते हैं। उन्हें एक लड़की आकर सब कुछ इंस्ट्रक्शन बताती है और इसे वो ज्वाइन कर लेते हैं। बिना कुछ कहे बोले ही एक दूसरे के साथ अपना टाइम एंजॉय करते हैं। यहाँ हम देखते हैं कि लीडिया और फिरात के बीच में करीबियाँ बढ़ रही थी। एक रात वो बोन फायर के पास साथ में बैठे थे और एक दूसरे को किस कर लेते हैं। एक दूसरे के साथ एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी रात बिताते हैं। ये फेस्टिवल खत्म होने के बाद जब ये वापस जा रहे थे तो यूसुफ उनसे पूछता है, क्या तुम दोनों के बीच में कुछ चल रहा है? लीडिया और फिरात दोनों इस बात पर हंस देते हैं। इसके बारे में वो बात ही करने वाले थे। तभी एक ट्रक आकर इनसे टकरा जाता है। इसी एक्सीडेंट की वजह से फिरात कोमा में था और मूवी की स्टार्टिंग में वो कोमा से उठ जाता है। इस एक्सीडेंट के बारे में उसकी मदर ने उसे कुछ भी बताया नहीं। तो रात में वो ऑनलाइन सर्च करता है। उसे पता चला कि यूसुफ की एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी। इस बात की वजह से उसे बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। उसे अब लीडिया को ढूंढना था। इसके बारे में वो मेल्डा और सराज से बात करता है। ये जो मूवी का टाइम था, ये कोरोना का था और इसी वजह से वो कहीं पर भी जा नहीं सकता था। हर जगह पर केयर ली जा रही थी। सरद फिरात को समझाने की कोशिश करता है कि हर जगह पर लॉकडाउन लगा हुआ है, सब कुछ चीज़ें बंद है, तुम उसे कैसे ढूंढोगे? फिरात फिर भी इस बात को मानने के लिए रेडी नहीं था। सराद ने ऑलरेडी लीडिया के बारे में इंफॉर्मेशन निकाल कर रखी थी कि उसके फादर की कंपनी कहाँ पर है। फिरात वहाँ जाकर कुछ इन्फॉर्मेशन निकाल सकता था। उसके पास कुछ भी कार नहीं थी तो सरद से हेल्प माँगता है। मेल्डा उसे कुछ पैसे दे देती है और लीडिया को ढूँढने के लिए मोटिवेट करती है। वो अपने प्यार को ढूँढने के लिए जा रहा था और इसके लिए वो लोग बहुत खुश थे। लीडिया के फादर की कंपनी के नीचे ही फिरात को रोक लिया जाता है। उसे अपॉइंटमेंट के बारे में पूछ फिरात कहता है कि मेरा उनसे मिलना बहुत इंपॉर्टेंट है। उनके डॉटर के बारे में मैं बात करना चाहता हूँ। मैं भी उसी एक्सीडेंट में था। ये बात सुनकर फिर लीडिया के फादर के साथ उसकी बात होती है। फादर उसे पूछते हैं कि तुम लीडिया से चाहते क्या हो? फिरात कहता है कि मैं सिर्फ़ उससे एक बार मिलना चाहता हूँ। लीडिया के फादर ने कहा कि तुम यहाँ से चले जाओ और मेरी डॉटर को भूल जाना। ये हमारी लास्ट मीटिंग थी। इसके बाद हम दोनों फिर से नहीं मिलेंगे। लीडिया के फादर नहीं चाहते थे कि फिरात लीडिया से फिर से मिले और फिर से उसी लाइफ में लीडिया वापस चली जाए, जिससे लीडिया को निकालने में उन्हें बहुत टाइम लगा था। वो लीडिया को प्रोटेक्ट करके रखना चाहते थे। फिरात फिर वहाँ से चला जाता है, पर रात तक लीडिया के फादर पर वो नज़र रखता है। उनके घर तक वो आ गया। अगली सुबह लीडिया अपनी मदर के साथ घर के बाहर निकलती है। वो एक हॉस्पिटल में गई थी और वहीं पर फिरात भी आ गया। एक्सीडेंट की वजह से वो सही से चल नहीं पा रही थी और इसी वजह से उसकी थेरेपी वहाँ पर चल रही थी। फिरात उसके सामने आ जाता है। उसे देखकर सरप्राइज़ हो गए। वो दोनों एक दूसरे के गले लग जाते हैं। फिरात लीडिया को सब कुछ समझाता है कि वो कोमा में था। लीडिया कहती कि मैं तुमसे मिलने के लिए आई थी। तुम्हारी मदर नहीं चाहती थी कि मैं तुमसे फिर से मिलूं। उन्होंने हर एक चीज़ के लिए मुझे ही ब्लेम किया था। फिरात कहता है कि तुम्हारे फादर ने भी मुझे ज़्यादा वेलकम नहीं किया। इस बात पर दोनों हँसते हैं। यूसुफ के लिए उन दोनों को बहुत बुरा लग रहा था। यहाँ पर लीडिया की मदर भी थी। यूसुफ से कहती है कि तुम दोनों को अब अलग हो जाना चाहिए। मुझे मेरी डॉटर अब फाइनली वापस मिली है। प्लीज़ हमें अकेला छोड़ दो। लीडिया फिर फिरात को हक कर कर वहाँ से चली जाती है।
वो अपने थेरेपी को कंटिन्यू कर रही थी तो फिरात आकर उसे मिलता है। वो दोनों एक दूसरे के साथ भाग जाने का डिसाइड कर लेते हैं। वो पीछे के दरवाजे से बाहर आ गए और कार में बैठ रहे थे। तो लीडिया के फादर के गार्ड्स उन्हें रोकने लगते हैं। फिरात उन्हें पंच कर कर वहाँ से भाग जाता है। दोनों को एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा लग रहा था। वो फिर से फेस्टिवल की जगह पर आ जाते हैं। वहीं पर अपना टाइम स्पेंड करते हैं। आज रात एक दूसरे के साथ वो इंटीमेट हुए। कुछ समय एक दूसरे के साथ बिताने के बाद एक माउंटेन पर हो गए। वहाँ की इंस्ट्रक्टर उनसे कहती है कि तुम्हारी स्टोरी को कंप्लीट करने के लिए परफेक्ट स्पॉट है। वहाँ पर फिराद यूसुफ को देखता है। वो जाकर उसे गले मिल जाता है। फिराद उसे पूछता है, क्या तुम्हारी डेथ नहीं हुई थी? यूसुफ कहता है कि मेरी डेथ हो गई थी। ये जानकर फिराद को रियलाइज़ हुआ कि उसकी भी डेथ हो चुकी है। लीडिया के साथ होना ये उसकी आफ्टर लाइफ थी। वो फाइनली हमेशा एक दूसरे के साथ रह सकते थे। कोमा में उठने के बाद उसके साथ जो भी इवेंट्स होते हैं, ये सब कुछ सिर्फ़ उसका ड्रीम था। कोमा में ही उसकी डेथ हो गई और वो फाइनली लीडिया से मिल जाता है। सच्चे प्यार को मौत भी जुदा नहीं कर सकती। इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। अगर आपको explanation अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक और comment ज़रूर कर दीजिएगा। मैं बहुत सारी मूवीज़ लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन देने मत भूलिएगा। हम फिर से मिलेंगे और इन मूवी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आप का ख्याल रखिए।